सोलवा अध्याए जब सब्ट का दिन बीट गया तो मर्यम मगदलीनी और याकूब की माता मर्यम और शलोमी ने सुगंधित वस्तुएं मोल ली के जाकर उस पर मलें सब्टाह के पहले दिन बड़ी भोर जब सूरज निकला ही था वे कब्र पर आई वे आपस में कहती थी हमारे लिए कब्र के द्वार पर से पत्थर कौन लुड़काएगा जब उन्होंने आँख उठाई तो देखा के पत्थर लुड़का हुआ है क्यूंकि वो बहुत बड़ा था और कब्र के भीतर जाकर उन्होंने एक जवान को श्वेत वस्त्र पहने हुए दाहिनी और बैठे देखा और बहुत चकित हुई उसने उनसे कहा चकित मत हो तुम येश्यू नासरी को जो कुरूस पर चड़ाया गया था ठोंती हो वो जी उठा है यहां नहीं है देखो यही वो स्थान है जहां उन्होंने उसे रखा था परंतु तुम जाओ और उसके चेलो और पत्रस से कहो कि वो तुम से पहले गलीर को जाएगा जैसा उसने तुम से कहा था तुम वहीं उसे देखो और वे निकल कर कब्र से भाग गई क्योंकि कपकपी और घबराहट उन पर च्छा गई थी और उन्होंने किसी से कुछ न कहा क्योंकि डरती थी सप्ताह के पहले दिन भोर होते ही वो जी उठकर सबसे पहले मर्यम मगदलीनी को जिसमें से उसने साथ दुष्टात्माई निकाली थी दिखाई दिया उसने जाकर उसके साथियों को जो शोक में डूबे थे और रो रहे थे समाचार दिया और उन्होंने ये सुनकर के वो जीवित है और उसने उसे देखा है प्रतीती न की इसके बाद वो दूसरे रूप में उनसे दो को जब वे गाव की ओर जा रहे थे दिखाई दिया उन्होंने भी जाकर समाचार दिया परन्तु उन्होंने उनकी भी प्रतीती न की पीछे वो उन ग्यारहों को भी जब वे भोजन करने बैठे थे दिखाई दिया और उनके अविश्वास और मन की कठोरता पर उलाहना दिया क्योंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था उन्होंने उनकी प्रतीती ना की थी और उसने उनसे कहा तुम सारे जगत में जाकर सारी सृष्टी के लोगों को सूसमा चार प्रचार करो जो विश्वास करे और बबतिस्मा ले उसी का उध्धार होगा परत जो विश्वास न करेगा वो दोशी ठहराया जाएगा और विश्वास करने वालों में ये चिन्ध होंगे वे मेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे नई नई भाषा बोलेंगे सांपों को उठा लेंगे और यदि वे नाशक बस्तूर भी पी जाए तो भी उनकी कुछ हानी न होगी वे बिमारों पर हाथ लखेंगे और वे जंगे हो जाएंगे निदान प्रभु यीशु उनसे बातें करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया और उन्होंने निकल कर हर जगह प्रचार किया और प्रभु उनके साथ काम करता रहा और उन चिन्हों के द्वारा जो साथ साथ होते थे वचन को दिढ़ करता रहा आमीन